नमुश्कार में हो प्रिया आज है 11 माई खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नज़र सुर्खियों पर अब इस नई विवस्था से होगा दाखिल खारिज बीपीसी पेपर लीक मामले में अब तक चार लोग गिरफतार बिहार में ठनका और आंधी पानी के आसार मौसम विभाग ने दी च्वेतापनी मश्रूम उत्पादन में देश में नमबर वन राजबना बिहार बिहार में अब छटी कक्षा से ही होगी आर्टिफिशल इंटेलिजेंस की पढ़ाई अब चले बढ़ते हैं बिहार की 25 बड़ी ख़बरों की उतस्तार से अब इस नई विवस्था से होगा दाखल खारिज बिहार में दाखल खारिज आसानी से हो सके इसको लेकर बिहार की नितीश सरकार बड़ी ही सजगता से काम कर रही है इसी कड़ी में अब नितीश सरकार ने दाखिल खारिज के मामले में नई विवस्था को लागू करने का एलान किया है जिसके तहती अब बिहार में दाखिल खारिज में और इवन का प्रयोग होने वाला है राजस्वेवं भूमी सुधार विभाग ने इसके लिए नई विवस्था को लागू करने का काम कर दिया है जिसके बाद ही अब और संख्यावाले हलका के मामले में अंचुराधिकारी और इवन संख्यावाले हलका के आवेदरों का निप्टारा राजस्व पदाधिकारी करने वाले हैं इसे प्रभावी बनाने के लिए ही अब सौफ्ट्वेर का नर्मान किया जा रहा है NIC ने इसकी टेस्टिंग का काम भी अब शुरू कर दिया है कई नए फीचर जोडेंगे हैं राजस्वेवंभु में सुधार विभाग से पत्र मिलते ही उमीद है कि माई के अंतम सप्ताह तक सौफ्ट्वेर को विभाग को सुपुर्द कर दिया जाएगा आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे पवन केश्रवास्तव की पवन केश्रवास्तव एक फिल्म नर्माता, लेखक, ब्लॉगर और कारे करता हैं जिनका जन्म 1982 में भारत के बिहार राजु के मरहौरा शेहर में हुआ था हाई स्कूल की पढ़ाई पूरी करने के बाद वो आगी की सिक्षा के लिए अलाहबाद चले गया और फिर दिल्ली में काम करने और कम्प्यूटर विज्ञान का अधियन करने के लिए चले गया वो 2008 में चले गया और सामाजिक मुद्धों पर सहायता करने वित वृत चित्र बनाने और प्रत्यक्ष नाथकों के लिए बिहार वो फिर हाला की लोटे थे पवन बिहार की पहली स्वतंत्र भीड वित पोशित फिल्म नया पाठा के निदेशक भी है बीपेस्टी पेपर लीक मामले में अब तक चार लोग गिरफतार सरसटवी बीपेस्टी पेटी परिक्षा के पेपर लीक हो जाने के मामले में आर्थिक अपराध एकाई ने मंगलवार को बड़ी कारवाई की है इसके तहत ही EOU ने बढ़ हरा के बीडियो जैवर्धन गुपता वीरकुवर सिंग कॉलेज आरा के प्रिंसिपल योगेंदर सिंग परिक्षा नियंतरक समेत कुल्चार लोगों को गिरफतार कर दिया लंबी पूछताच के बाद ये गिरफतारी की गई है चारों को लेकर EOU की टीम कोर्ट भी पहुँची थी बतादे कि सोंबार को मामले की जाज के लिए डीजीपी द्वारा गठित SIT टीम ने आरा पहुँचकर जाज की थी जाज किक्रम में बीर कुवर सिंग कॉलेज की प्रिंसिपल परिक्षा नियंतरक दो प्रफेसर और ड्यूटी पर तैनात मजिस्ट्रेट और पुलिस कर्मियों से पूछताच की गई थी जुलाई तक सभी थानों में इतने पुलिस बलो की होगी नियुक्ती आने वाले समय में बिहार की पुलिसिंग व्यवस्था और ज्यादा दुरुस्त होने वाली है क्योंकि बिहार पुलिस को जल्धी अब 12,000 से अधिक सिपाही मिलने वाले हैं मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार राज्युके विभिने प्रसिक्षन संस्थानों में ट्रेनिंग ले रहे इन प्रसिक्षू सिपाहीों की जुलाई में पासिंग आउट परेड का आयो जिन क्या जाएगा इसके बाद ही इनकी तैनाती जुलापुलिस बल और बिहार पुलिस विशेश सवशेस्त्र की विभिने बटालियनों में होने वाली है बिहार पुलिस में योगदान देने के बाद 12201 प्रसिक्षू सिपाही 9 अगस्त से बुनियादी प्रसिक्षन प्राप्त कर रहे हैं बिहार विशेश सफशस्त्र पुलिस के बटालियन मुख्याले और जुला पुलिस के इन्रों के कुल 24 सेंटरों पर ये प्रसिक्षन दिया जा रहा है केरल लोग सेवा आयोग ने निकाली रिखतिया इच्छुक और योगमिद्वार अंतिम तारीख 18 माई 2022 तक आधिकारिक वेबसाइट केरला psc.gov.in पर ज़ुआ करावे दन भर सकते हैं इसके साथ ही आप इन पदों से जोड़ी तमाम जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गए पूश्चे पर कहीं चावल नहीं है तो कहीं पानी का आभाव बताया गया है नई विवस्था में वेंडर की तरफ से तेल मसाला आदी समागरी की आपूर्ती भी नहीं हो रही है कुछ स्कूलों में रसोई गयास की आभाव से ही बच्चों का खाना नहीं बन पा रहा है कई तो ऐसे भी स्कूल है जहां करोणा से रसोयों की जान चली गई थी और नया रसोयाव तक नहीं रखा गया है रसो या नहीं होने पर भी मिड़े मील से बच्चे बंचुत रह जा रहे हैं बिहार में ठनका और आंधी पाणी के आसार बिहार में ठनका और आंधी पाणी की आसार बंते हुए दिखाई दे रहे हैं इसकी वजह स्थानिय मौसमी दशा गुजर रही ट्रफ लाइन और पुर्वी उत्तर प्रदेश में सक्रिय चकरवाती दबाव का सक्रिय होना है 11 तारीक से काल वैशाखी के साथ साथ आसानी तूफान के प्रभाव से उत्तर पुर्वी पिहार में तेज हवाओं के साथ बारिश होने की आशंका है IMD पटना ने यलो अलर्ट जारी किया है हाला कि IMD ने साथ किया है कि असानी चकरवात का एक छेत्र विशेश पर ही थोड़ा बहुत असर संभावित है असानी चकरवाती तूफान की आशंका को देखते वे आपदा प्रबंधन विभाग ने सभी जिलों को अलर्ट रहने को भी कहा है विभाग ने कहा है कि इस तूफान से निपटने के लिए हर संभब आवश्यक कारवाई की जाए और सतत निग्रानी रखी जाए मश्रूम उत्पादन में देश में नमबर वन राज़िबना बिहार बिहार में मश्रूम उत्पादन को लगातार बढ़ावा देने का काम हो रहा है यही कारण भी है कि देश भर में मश्रूम उत्पादन ने एक स्थान हासिल कर लिया है रास्ट्रिय बागमानी बोर्ट की तरफ से जारी नवीरतम आकडो के अनुसार बिहार में 2021 में 28,000 टन से ज्यादा मश्रूम उत्पादन हुआ है इस खबर के बाद जहां क्रिशे विभाग में खुशी देखी जा रही है वहीं मश्रूम उत्पादक किसानों की मेहनत भी रंगलाई है एक अनुमान के मुदाबिक पुर्वुत्तर राज्यों में बिहार के मश्रूम की सबसे ज्यादा मांग है इसके अलावा जहारखंड और उत्तर प्रदेश में भी यहां के मश्रूम की डिमांड है यानि कि देश के कुल मश्रूम उत्पादन में बिहार 10 प्रतिशुत का योगदान देता है बिना हिले डुले घंटों खड़े रह सकते हैं बिहार के ये स्टैचू आर्टिस्ट आपने स्टैचू आर्टिस्ट का तरंगी अंदाज खूब देखा होगा युरूप के कई देश में इसका खूब प्रचलन भी है इसी आर्ट में कलाकार किसी पब्लिक प्लेस या टूरिस्ट प्लेस में स्टैचू की मुद्रा में घंटों खड़े रह सकते हैं यही आर्ट अब भारत में भी बढ़ने लगा है इसी कड़ी में अब भीहार के कटिहार के रहने वाले एक युवक नयन कुमार रॉय पिछले कई दिनों से पटना के गंधी मैदान के सभ्यतादवार के नीचे एक ही मुद्रा घंटों खड़े रहकर स्टैचू आर्ट का प्रदर्शुन करते हैं नयन ने बताया है कि वो बिहार के संभवत पहले स्टैचू आर्टिस्ट है जो प्रते दिन किसी एक जोगे को चुन कर अपना परफॉर्मेंस करते हैं बिहार में अब ये दो पेड़ लुपत होने की कगार पर बिहार में फालसा और अंजन के पेड़ विलुपत होने की कगार पर है और राज़े सरकार ने इसका कारण जानने के लिए सर्वेक्षन कराने का फैसला किया है बिहार राज़े जैव विविधता बोड के अध्यक्षडी के शुकला ने कहा कि फालसा सबसे पहले गया में मिला था और वहां से बौधे विदवान उसे वारानसी और फिर दुनिया भर में ले गया उन्हाने कहा कि फालसा का फल पकने पर बैंगनी रंग का होता है और इसका आकार एक से दो सेंटिमीटर तक का है शुकला ने कहा है कि ये फल विभिन प्रकार के विचमन से भरा होता है और इसमें खनिज भी होते हैं और ये आसानी से पचने योग्य भी होता है बिहार में अब छटी क्लास से ही होगी आर्टिफिशल इंटेलिजेंस की पढ़ाई बिहार के स्कूल में अब छटी कक्षा से ही आर्टिफिशल इंटेलिजेंस की पढ़ाई शुरू होने वाली है इसको लेकर CBSE ने अपना करिकुलम तयार कर लिया है इसका पाठिक्रम भी ज़ारी कर दिया गया है इसके साथ ही बोर्ड ने सभी कक्षाओं के स्किल विश्यों का करिकुलम 2022-23 ज़ारी किया है बोर्ड ने इसी सत्र में इसे स्कूलों में लागू करने का निर्देश भी दिया है स्किल विश्यों के प्रती चात्रों का रुज़ान बढ़ाने के लिए बोर्ड ने ओनलाइन स्टडी मटेरिल भी दिया है छटी से आठवी कक्षा तक के लिए स्किल विश्यों को ऑनलाइन जारी कर दिया गया वही दसवी से 20 और 12 वी में 49 स्किल विश्यों का करिकुलम बोर्ड ने तयार किया है इस बार दसवी में 3 और 12 वी में 4 ने स्किल कोर्स को जोड़ा गया है स्वास्ति सुरक्षा समीती में हेल्थ केर निदेशक की जल्द होगी बहाली बिहार स्वास्त सुरक्षा समीती में हेल्थ केर निदेश्रक की बहाली च्रल्थ ही होने वाली है बिहार में आयुशमान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना और मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना को लागू करने के लिए हेल्थ केर निदेश्व की बहाली की जाएगी मेडिया में चल रही खबरों के अनुसार बहाली की प्रकृरियाश शिरू कर दी गई है और आवेदकों से आवेदन पत्र आमंत्रित किये गए हैं इसके लिए मानिता प्राप्त संस्थान से MBBS या फिर BDS करने वाले अभियर्थियों को उपियुक्त माना गया था साथ ही अभियर्थियों के पास Health Insurance Scheme Handling का पांच साल का अनुभव होना भी अनिवारे है शेकपुरा का कुसेडी गाउं के पंचमुखी शिवलिंग में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास कुसेडी गाउं में स्थापित पंचमुखी शिवलिंग अपने आप में अधभुच शिव मंदिर है सेटो बश पहले स्थापित ये शिवलिंग लोगों के बीच आस्था का केंद्र है इस अतिदुरलब तथा प्राचीन पंचमुखी शिवलिंग का दर्शन करने के लिए शेकपुरा जिला के अलावे पूरे प्रदेश से लोग आते हैं ये अपनी मन्नतों को पूरा करने वाले भग्मान शंकर का एक प्रती रूप में सर्वमाने है यहां हर महीने सोंबार को अच्छी खासी श्रधालों की भीड़ देखी जाती है परंतु सावन महीने के हर सोंबार पर यहां हजारों की तादाद में भग्तों की भीड़ भी उमरती है लोगों की मानेता है कि इस पंच मुखी शिबलिंग से वन्ष बृधी के साथ स्वभागी की रक्षा और व्यवाहिक अकांग्षा पूरी होती है बड़े शहरों के तर्च पर नालों को ढखकर बनाई जाएगी सड़क बिहार के अन्य शहरों में नालों को अब राजधानी पटना की तर्च पर ढखकर बनाने की तैयारी हो रही है मीडिया में चल रही खबरों के नसार शहरों में लग रहे जाम की समस्या से निजात दिलाने के लिए ही बिहार की निदीश सरकार ने ये योजना बनाई है जिसके बाद ही अब ऐसे नालोग कोचनित किया गया है जिन्हें जरूरत के अनुसार ढखकर सड़क फ्लाइ ओवर या एलिवेटेड ड्रोड बन सके जैसा कि आपको पता है कि राज्य के शेहरी छेत्रों में जाम की समस्या विक्राल होती जा रही है इसको देखते वे ही तै किया गया है कि अर्बन ट्रांस्पोर्ट पर फोकस कर काम किया जाए इसके तहट शेहरी छेत्र में सर्वे किया जाएगा कि आखिरकार जाम की समस्या का मूल कारण क्या है बिहार राज्य पुल नर्मान निगम ने इस योजना पर काम करना शुरू कर दिया है अब पट्टा से उत्तर प्रदेश जाना हो जाएगा आसान बिहार में अब जल्द ही एक और बहु प्रतिक्षित सड़क पुल का सपना साकार होने वाला है जो यहां आपने सही सुना पट्टा से भोशपुर को जोड़ने वाला सोन नदी पर बना कोईलवर पुल के दूसरे लेन यानि की डाउन स्ट्रीम का निर्मान कार्य पूरा हो चुका है और अब 14 मई को इसका उधगाटन होने वाला है केंद्रिय सडक एवं परिवन राजमार्ग मंत्री नितिन गटकरी अब जल्द ही इस पुल का उधगाटन करने वाले है वो वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से पुल के दूसरे लेन का शुभारम कर इसे जल्द ही रास्टर को सौपने वाले है जिसकी बाद ही अब सोन नदी पर बना कोईल वर्पुल बिहार और उत्तर प्रदेश को जोड़ने वाला सबसे प्रमुक राजमार्ग होने वाला है इसके अब स्ट्रीम लेन का उधगाटन पहले ही हो चुका है 10 दिसंबर 2020 से अब स्ट्रीम लेन पर आवागमन भी शुरू हो चुका है अब डाउन स्ट्रीम के शुरू होने से हर दिन लाखों लोगों का आवागमन सुगम हो जाएगा बिहार में जातिय जनगर्णा में गधो की हुई एंट्री जातिय जनगर्णा का मुदा बिहार में गरमाया हुआ है भले ही इस मामले को लेकर बिहार में नितीश कुमार और विपक्षी दल इसके पक्ष में है लेकिन अभी भी जनगर्णान नहीं हो सकी है इसी मामले को लेकर अब हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के प्रमुख और राजी के पुर्व सीम जीतन राम मांची ने बड़ी बात कही है जिसके तहट उन्हाने दोनों सरकारों पर निशाना साथ तेवे एक ट्वीट जारी किया है उन्हाने एक अख़बार की cutting post की है जूसमें मध्यप्रदेश है के विभिन जिलो में गधो की संख्यात दिखाई गई है उन्हाने लिखा है कि जाती आधारित मुलकों में गधो की गिनती हो सकती है पर जातियों की गिनती नहीं की जाती कुछ लोगों को डर है कि अगर जातियों की गिंती हो गई तो दुनिया को पता लग जाएगा कि हमारे यहां किन लोगों ने किनकी हकमारी कर देश को विकास करने से रोक रखा है 25 मई से जगमगाएंगे गंगापत राजधानी बासियों के लिए जल्द ही दीखा से एन सिधा के बीच में गंगापत की सौगात मिलने वाली है इस सड़क के निर्मान का काम अंतिम चरन में है सड़क पर दूसरी लेर का अलकत्रा लगाने का काम हो रहा है दो जून को संभावित उधगाटन भी है इसको लेकर बचे हुए काम को तेजी से पूरा किया जा रहा है आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे एन सिधा से पी एंसी एच तक एलिवेटेड रोड है उसे भी फाइनल टच दिया जा रहा है गंगापत पर रोश्णी की कमे नहीं हो इसके लिए बिजली खंभा लगाने का काम तेजी से हो रहा है 25 मई तक लगभग 500 बिजली खंभे पर बल्ब लगा कर दिखा से पी एंसी एच तक गंगापत को दूधिया रोश्णी में जगमग करने की योजना है अभी सड़क के बीचो बीच बिजली का खंभा लगाने का काम हो रहा है इस बार भी जरदालू आम और शाही लीची का स्वाद चखेंगे रास्टरपती और पीए मोधी रास्टरपती रामनाद कोविंद और प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी इस बार मुजफरपुर की प्रसिद शाही लीची और भागलपुर के जरदालू आम का स्वाद चखेंगे मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार लीची और आम की खास पाकिंग करा कर दिल्ली भेजा जाएगा सबसे पहले लीची बाग का चैन होगा एडियम की अध्यक्षता में कमीटी बनेगी माननीय दो साल बाद मुजफरपुर की शाही लीची का स्वाद ले सकेंगे राजसरकार ने इस्ताल लीची और आम की सौगात दिली भेजने का निर्ने लिया है मंत्री मंडल सचीवाले ने दिली सौगात भेजने का निर्ने लेते वे मुजफरपुर और भागलपुर जिला प्रसाशन को तैयारी के आदेश भी दिये है तेजस्वी ने सीम नितीश को दिया 72 घंटे का अल्टिमेटम बिहार में जातिय जनगर्ना को लेकर सियासत तेज हो गई है बिहार विधान सभाय में नेता प्रतिपक्ष टेजस्वी आदब ने एक बार फिर से नितीश सरकार को घेरा है इतना ही नहीं इस बार तो टेजस्वी ने सरकार को अल्टिमेटम तक दे दिया पट्टा में प्रेस को संबोधित करते वे नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी आदब ने कहा कि नितीश कुमार जातिय जनगर्ना पर अगले 72 घंटे में अपना स्टैंड साफ करे अब बहुत हुआ अब देरी बरदाश नहीं की जा सकती है नितीश सरकार को ततकाल काबिनेट की बेठक बुलाकर बिहार में जातिय जनगर्ना कराने पर फैस्ता लेना होगा अगर ऐसा नहीं होता है तो हम सड़क पर उत्रेंगे भारतिय रेल ने शुरू की बेबी बर्थ अब भारतिय रेलवे उन महिलाओं को खास सुविधा देने जा रहा है जिनके बच्चे फिलहाल छोटे है अक्सर ऐसा देखा गया है कि ट्रेड में सफर करने के दौरान अगर किसी महिला के पास कोई नवजात सिशू होता है या कोई छोटा बच्चा होता है तो उसे सोने में तकलीफ होती है राहत की बात यह है कि अब आइसान नहीं होने वाला है दरसल ट्रेड में सफर के दौरान महिलाओं को होने वाली समस्याओं को देखते हुए सीट के साथ ही बेबी बर्थ बनाए गया है महिला के लिए आरक्षित नीचे की बर्थ के साथ बच्चे की बर्थ की विवस्था की गई हाला कि फिलहाल परिक्षिन के तौर पर कुछ ट्रेर में इसे लगाया गया है जानकारी के निसार लखनव मेल में दो बर्थ की विवस्था की गई और रेलवे इसके लिए कोई अतिरिक्त किराया नहीं लेगा भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से दर्च मैसूर और ब्रिटेन के साशक टीपू सुल्तान के वीच शांती संधी पर हरस्ताक्षर 1784 में आज जी के दिन हुआ दिली में 1857 को सिपाही विद्रो भड़का स्वतंतरता संग्राम के पहले युध के दौरान भारतिय सिपाहियों ने अंग्रेजों के अधिकारियों से दिली पर 1857 में कबजा कर लिया राश्टरपती राजियंद प्रसाद ने 1951 में नब दर्मित सोमनाथ मंदिर का उधगाटन किया भारत ने राजस्तान के पोखरन में तीन पर्मानों परिक्षन 1998 में किये जनसंख्या घडी के मताबिक 2000 में भारत की जनसंख्या एक अरब पहुँची संयुक्त राज़ अमेरिका की प्रशे पास्त्र रक्षा अप्रनाली को भारत का समर्थन अमेरिकी संसद ने संयुक्त राश्ट की देराशी 2001 मेरों की भारतिय सर्बोच नयाले के सबसे वरिष्ट नयाधीश एस एच कपाडिया को 2010 में रस्ट पती प्रतिभा पार्टिन रे 38 प्रधान नयाधीश के रूपे शबत दिलाए वो इस पद पर 29 सितंबर 2012 तक रहेंगे भारत और पाकिस्तान ने लाहौर और अमरित सर के बीच बस सेवाश शुरू करने के लिए 2011 में सेहमती बनी इन यूजर्स के लिए बंध होने वाला है यूट्यूब सस्ते फोन के लिए आया यूट्यूब गो अगस्ते 2022 में बंध होने वाला है या गूगल प्ले स्टोर से में यूट्यूब अप इंस्टॉल करें गो अप अनिवारी रूप से मुख्य यूट्यूब अप का ही एक लाइट बजर था 26 दिन बाद भी KGF 2 की कमाई ने चौकाया यश स्टारर KGF चाप्टर टू की रिलीज को कुछ ही दुनों में एक महीने हो जाएंगे आम तोर पर इतने वक्त में फिल्में सिनमा घरों से उतर जाती है भही KGF 2 ना के वल्टिकी हुई है बलकि अभी भी शांदार कमाई का सिलसला जारी रखे हुए है हाला कि वीकडेज में जरूर रफतार थोड़ी धीमी पड़ी है लेकिन वीकेंड पर फिल्म को देखने दर्शक सिनमा घरों तक खीचे चले आ रहे है फिल्म के 26 वे दिन का वॉक्स ओफिस कलेक्शन आ गया है तो चले बताते हैं कि KGF 2 ने अभी तक कोई कितने करोड का बिसनस किया है KGF 2 ने वर्ल्ड वाइड 1100 करोड का बिसनस कर लिया अंग्रेजी वेब साइट वॉक्स ओफिस इंडिया के मताबिक फिल्म ने अपने चौथे सुमबार को लगभग 2.50 करोड का कलेक्शन किया है इस तरह 26 दिन बाद हिंडी वर्जिन ने लगभग 415 करोड जुटा लिया है उप्मुक्यमंत्री ने पुर्णिया एरपोर्ट के चालू होने का बताया समय बिहार में चौथा एरपोर्ट पुर्णिया मेज जल्द ही शुरू होने वाला है क्योंकि जमीन अधिकरहन का काम पूरा हो गया है साथ ही एवियेशन विभाग को जमीन सौपने की तयारी भी शुरू कर दी गई है जिसके संकेत खुद बिहार के उक्मुक्यमंतरी तारकिशोर प्रसाद ने दिये है इस दोरान उन्होंने कहा कि जमीन अधिकरहन की प्रक्रिया पूरी कर ली गई है उक्तिजमीन को एरपोर्ट को सौपने के साथ ही यहां एरपोर्ट विक्सित करने की प्रक्रियाज शुरू कर दी जाएगी डिप्टी सीम ने बताया कि पुर्णिया एरपोर्ट को विक्सित होने में एक से दो साल का समय लग सकता है अब आई ये जानते हैं सराफवा बाजार और प्रिट्रोल लीजल के क्या थे भाव अगर हम सराफवा बाजार की बात करें तो सोने का भावी 11 माई को 22 कैलेट के लिए प्रतिदस ग्राम 47,560 रुपे था मही 24 कैलेट के लिए प्रतिदस ग्राम 51,320 रुपे था इसके साथ ही अगर हम चांडी की बात करें तो चांडी का भाव प्रति के लो 625,560 रुपे था इसके साथ ही राजधानी पट्ना में प्रिट्रोल की कीमत 116,340 रुपे प्रतिलीटर थी वहीं डीजल की कीमत 101.93 , प्रतिलीटर था लखनाव सूपर जाइंट्स को 62 रनों से हरा कर गुजरात टाइटन्स प्ले आफ में लेक स्पिनर राशित खान ने चार विकेट लिए यश दयाल और आरसाई किशोर को दो-दो विकेट मिले 145 रन के साधारन टार्गेट का पीछा करते वे लखनाव की शिरवाद बेहधी खराब रही 24 रन तक पहुंसते पहुंसते क्विंटन डिकॉक और कप्तान केल राहुल दोनों पवेलियन रोट के थे डिकॉक को यश दयाल ने जबकि राहुल को मुहमत शमी ने पवेलियन की राह दिखाई पहला मैच खेल रहे करन शर्मा यश दयाल का दूसरा श्रिकार बने उसके बाद राशित का ज़ादू चलता गया और गुजरा टाइटन्स ये मैच जीतने में कामियाब रही आपकी ज़ानकारी के लिए आपको बता दे गुजरा टाइटन्स शुरू से ही लगातार बढ़िया प्रदर्शन कर रहे हैं यही कारण है कि प्ले आफ में पहुंचने वाली पहली टीम बन गई है कर दो बन गई हैं रहे हैं पहली टीम खरण करेंगे तो चले बढ़ते हैं आज के सवाल क्योड़ आज का सवाल कुछ इस प्रकार है आपके अनुसार बिहार में जातिय जोंगरना होनी चाहिए या नहीं अपने जवाब में कॉमेंट करके जरूर बताएं इसके साथ ही आज़ के लिए बस इतना ही बिहार की बड़ी खबरों से अबडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बलाइक कौन दवाना ना भूले धन्यवाद